हेलो मित्रों, जय माता दी। मित्रों, पिछले कई दिनों से आपके जीवन में बहुत बड़ी संकटें आ रही हैं, बहुत परेशानियों से आप घिरे हैं। आप कितना भी मेहनत करके पैसे कमाते हैं, परंतु आपके घर में पैसे नहीं टिक रहे हैं। तो दोस्तों, ऐसे में आप लोगों काफ़ी परेशान और काफ़ी फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं। परंतु दोस्तों, आपको जीवन में भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से और भगवान शनिदेव जी की कृपा से बहुत बड़ा वरदान मिलने वाला है। जी हाँ, ऐसा समय सबको प्राप्त नहीं होता है, बड़े ही नसीब वालों को ऐसा भाग्यशाली दिन देखने को मिलता है। जी हाँ दोस्तों, हम अगले 24 घंटों के अंदर आपके घर में, परिवार में खुशियों का कोई ठिकाना नहीं रहेगा। यह खुशखबरी आपकी नींद और चैन उड़ा देगी। और ख़ास बात यह है कि हमारा बात कभी गलत नहीं होता। बस इतना ही है कि वीडियो को सच्चे मन से लाइक करिएगा और अंत तक इस वीडियो को देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले हम महत्वपूर्ण बात आप सभी से कहना चाहेंगे कि हम आप सभी के लिए अच्छी जानकारी के लिए दिन रात मेहनत करते हैं। आपके दिनचर्या और आपके ग्रह गोचर में क्या-क्या परिवर्तन हो रहे हैं, इस विषय में हम दिन रात मेहनत करके आपके विषय में चर्चा करते हैं। तो इसलिए आपसे बहुत ही छानबीन करने के बाद आप सभी के सामने यह जानकारी लाते हैं, जुटाते हैं, लाते हैं। तो आपसे बस इतना ही चाहिए कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हमारे चैनल से जुड़ जाइएगा। आपको एक भी पैसा इसके लिए किसी को देना नहीं है। आप सभी से हमारा हाथ जोड़कर प्रार्थना है, अगर आप हमारी भावना को समझ लेंगे, उम्मीद करते हैं कि आप हमारी भावनाओं को जरूर समझेंगे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि आप रंग से राजा बनने वाले हैं, लेकिन इसके बीच में जो रुकावटें हैं उन रुकावटों को भी आपको समझना बहुत ही आवश्यक होगा और उन रुकावटों के समाधान में आपको जानना बेहद ही आवश्यक है। दोस्तों, हम सभी को बता दें कि आप अपने जीवन काल में सुख का कोई फल अब तक नहीं देखे हैं, सुख का कोई भी फल आपको अभी तक महसूस ही नहीं हुआ है। दोस्तों, जो पैसा कमाते हैं इधर से आता है और उधर चला जाता है। थोड़ी बहुत आप मदद कर दें तो तुझे ज़्यादा लंबे समय तक आप संभाल नहीं पाते हैं। अभी तक आपके जीवन में एक भी परेशानी खत्म नहीं होती कि दूसरी तुरंत नई परेशानी खड़ी हो जाती है। अभी तक आपके जीवन काल में कई समस्याएं आपके सर पर आ बैठी हैं। अपने जीवन काल में आप कभी भी दिल से खुशी नहीं हो पाए हैं। साथ ही साथ लोग भी आपको परेशान करते हैं, आपकी भावनाओं की कद्र नहीं करते हैं। जो बात आप कहना चाहते हैं लोगों से, उनकी लोग भी आपकी खिल्लियां उड़ा देते हैं, मजाक बना देते हैं। दोस्तों, आपके जीवन काल में बहुत सारे ऐसे दिन आए हैं जिनमें आप अपने आंसुओं को लेकर बैठे हैं, फिर भी आप अपने दिल का हाल किसी को नहीं बता पाए हैं। दोस्तों, हम आपको बता दें कि आज की इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक देखेंगे यह वीडियो आपके जीवन काल की एक एक परेशानी को जड़ से खत्म न कर दे तो फिर कहना। दोस्तों, आज के इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। आपके जीवन काल में चल रही सभी परेशानियां, जितनी भी परेशानियां हैं, चाहे आप पैसों से जुड़ी परेशानियों से घिरे हैं, चाहे आप किसी मुश्किल में हैं, तो दोस्तों उन सभी से आपको जड़ से खत्म कर देगा। फिर दोस्तों आप कहिएगा कि आज हमने इस वीडियो को देखकर बहुत अच्छी जानकारी प्राप्त कर ली। दोस्तों आज जो है हम बहुत ही अच्छी जानकारी आपको देने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और इस वीडियो को पूरा देखें, भूलकर भी इसको छोड़े ना। आपके जीवन का सवाल, आपके जीवन काल में जो परेशानियां कई वर्षों से चली आ रही हैं, उन सभी परेशानियों का समाधान आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। और दोस्तों आपकी परेशानी 100% समाप्त हो जाएगी, जड़ से खत्म हो जाएगी, इस बात का हम दावा करते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले माँ दुर्गा के सच्चे भक्त कमेंट बॉक्स में पूरे भक्ति भाव से माता को याद करते हुए जय माँ दुर्गे अवश्य लिखें। दोस्तों याद रखें, जिनके साथ माँ दुर्गा, माता दुर्गा होती है, उनका कोई बाल भी बांका नहीं कर सकता है। तो दोस्तों इसलिए आप लोगों से जो मैं बात बताने जा रहा हूं उसे आप गौर से देखिएगा। दोस्तों हम आपको बता दें कि दुश्मन आपको कभी भी कुछ नहीं कर सकता है। और दोस्तों एक चीज आप नोटिस जरूर की होंगी कि जब कभी भी आप सफल होते हैं, आप प्रसन्न होते हैं, जब भी आपको कोई चीज आपकी मेहनत से मिलती है तो, तो यह दुश्मन आपके खिलाफ कुछ न कुछ इस षड्यंत्र अवश्य करते हैं, जिससे आपके अच्छे दिन आपसे छिन जाते हैं। लेकिन दोस्तों यह तो बात है दुश्मनों की जो बाहर की है, लेकिन उन दुश्मनों का क्या जो आपके अपने आपके घर में बैठे हैं, आपके नज़दीक बैठे हैं, जो आपको चैन से जीने नहीं देना चाहते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको सुनकर बहुत ही आश्चर्य होगा, लेकिन आपके आसपास ही कई ऐसे लोग हैं जो आपको हर किसी भी खुश नहीं देखना चाहते, आपके खिलाफ षड्यंत्र रचते हैं, आपको नीचा दिखाने का प्रयास करते हैं, चिकनी चुपड़ी बातें करते हैं, आपके खिलाफ षड्यंत्र रचते रहते हैं, लेकिन बाहर से ऐसा दिखावा करते हैं जैसे कि आप बहुत ही खास हैं, आप उनके लिए बहुत ही खास हैं, बहुत ही सगे हैं, बहुत ही चिकनी चुपड़ी बातें करते हैं, बहुत ही आपका आपके मुंह पर बहुत ही बड़ाई करते हैं, आपकी भलाई के बारे में कहते हैं, लेकिन अंदर ही अंदर आपके लिए मन में विष खोल कर बैठे हुए हैं। दोस्तों हम आपको बता दें कि ऐसे दुश्मन बहुत ही खतरनाक होते हैं जो छुपे रहते हैं और वह अपने सगे बनकर हमारे नज़दीक रहते हैं, जिससे आपको सावधान रहने की बहुत आवश्यकता है। दोस्तों हम आपको बता दें कि आप बड़ी ही संतोषी प्रवृत्ति के इंसान हैं। यदि आपको अपने जीवन में कुछ बड़ा नहीं, छोटा मोटा भी मिल गया, तब भी आप अपने जैसे तैसे अपना गुजारा कर लेते हैं, अपना काम चला लेते हैं। किसी के सामने आपने अभी तक रोना कभी नहीं रोया, लेकिन आप दूसरों को खुश देने में विश्वास रखते हैं। आपको अपनी खुशी को अपने अरमानों का गला घोट कर भी दूसरों को खुशियां देते हैं। आपकी ही बात कर रहे हैं, जी हाँ, आपकी ही बात कर रहे हैं। आप भी कभी आज तक कदर नहीं हो पाई है, आपकी कदर आज तक किसी ने नहीं की है। जैसा आप दिल से बहुत ही बड़ी ही प्रेमी स्वभाव के इंसान हैं, वैसे आपको कभी भी इज्जत और सम्मान नहीं मिल पाया है। दिखावे के तौर पर आपको बाहर बाहर से तो सम्मान देते हैं, लेकिन अंदर ही अंदर उन लोग आपके खिलाफ बहुत ही विष पाल कर बैठे हैं। जी हाँ दोस्तों, आपकी कभी कदर भूल नहीं भूल नहीं पाई है। और आश्चर्य की बात तो यह है कि जिन लोगों ने, जिनके लिए आपने अपना सब कुछ निछावर कर दिया, अपने पास कुछ भी नहीं रखा, यहाँ तक कि आप हमेशा उनकी भलाई के बारे में सोचते रहे, लेकिन उन लोगों ने आ, उन लोगों ने जो है वह कभी भी आपकी फीलिंग्स को, आपकी भावनाओं की कद्र नहीं की। लेकिन दोस्तों, हम आपको बता दें कि हर इंसान की शक्ति की सीमा होती है, फिर भी आपकी राशि वाले जातक इतने सहन शक्ति के होते हैं और आपकी सहन शक्ति अपार होती है। आप कितना भी परेशान क्यों ना हो जाएं, कितनी भी तकलीफ में क्यों ना गिर जाएं, फिर भी आप दूसरों के सामने गिड़गिड़ाते नहीं हैं। आप अपनी हौसला को कभी भी कमज़ोर नहीं होने देते हैं। यही तो आपकी राशि की बहुत ही बड़ी खूबी है। आपकी यही खूबी आपको एक दिन कामयाब बनाती है। दोस्तों, आप मन ही मन अपना कुछ करने का, अपना कारोबार करने का, आत्मनिर्भर बनने का ख्याल रखती हैं और सपने में भी देखते हैं। इसी की वजह से आप कई सारे ऐसे भी कार्य करते हैं जिनमें आपको परेशानी भी होती है, लेकिन बहुत ही जल्द बहुत बड़ी कामयाबी भी मिलती है। दोस्तों, हाँ, बहुत बड़ी कामयाबी भी आपको बहुत ही जल्दी हासिल होने जा रही है। जी हाँ दोस्तों, आपकी राशि के जातक को एक बहुत बड़ी खूबी है, यह, यह उसे हर हाल में जानना होता है। क्या है खूबी, तो आप जरूर वीडियो को देखिएगा। जब आप बिल्कुल भी मदद करने की स्थिति में नहीं थे और उसके बाद भी आप खुद बहुत परेशान हुए, लेकिन फिर भी आप अपनों की मदद करने के लिए अब जरूर सामने आए और उन दूसरों की मदद करने के लिए आप कभी भी पीछे नहीं हटे। दोस्तों, यह सबसे अच्छी बात है। हम कह रहे हैं कि आप ऐसा करें, कोई समस्या नहीं है, लेकिन अक्सर ऐसा देखा गया है कि आपकी राशि के जातक हमेशा दूसरों की मदद करने के चक्कर में अपना बहुत बड़ा नुकसान करते हैं, अपने जीवन में कहीं पीछे छूट जाते हैं, दूसरों को आगे बढ़ा देते हैं। इस चक्कर में आप कई चीज़ें से दूरी बना लेते हैं, यूं कहें कि सफलता से और पीछे छूट जाते हैं। दोस्तों, इन सब बातों में एक और बात बहुत ही खतरनाक है कि आपका भोलापन। कई साथी कई साथी लोग लाभ भी ले जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपने ये महसूस किया होगा कि कई बार बड़े ही चालाकी के साथ, बदमाशी के साथ आपकी भावनाओं का लाभ ले लेते हैं और बाद में आप ठगा हुआ महसूस करते हैं। तो आपको हम बता दें कि आपको सतर्क होने की अब समय आ चुका है। सतर्क आप होने के लिए अब हो जाएं, अब संभलने के लिए आप तैयार हो जाएं। यदि आपने अब सतर्कता नहीं बरती तो आप जीवन में बहुत बड़े गड्ढे में गिरने जा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, अब आपको अपना भोलापन त्यागना होगा। दुनिया इतनी सीधी सच्ची नहीं है जितनी आप इसे मान कर चलते हैं। जी हाँ दोस्तों, हम आपको थोड़ा सा सख्त रवैया अपनाना, अब आपको सख्त रवैया अपनाना ही पड़ेगा। दोस्तों, अब आपके मन में एक संकल्प करना होगा। यह आपको बताना चाहेंगे कि यह संकल्प जो है आपको अपने अंदर से लाना होगा। अब आप दूसरों को किसी भी हाल में अपना उसे जो लाभ जो है आपसे ले जाते हैं उसे नहीं देना है। दोस्तों, हम आपसे कहते हैं, आप सच्चे दिल से अपने हृदय पर हाथ रखकर बताइए, हम जो बात कर रहे हैं वह बात अभी तक सच है कि नहीं? आपके साथ ये सारी की सारी बातें होती है या नहीं? ज़रूर बताइएगा कि मैं ऐसे ही बोल रहा हूँ। ज़रूर बताइएगा कि ये सारी की सारी बातें जो मैंने आपको बताई वह सही है या नहीं। आपके साथ ये आए दिन, एक दिन की बात नहीं है, ये आए दिन आपके साथ होती ही रहती है। दोस्तों, हम कहते आपसे कहते हैं कि आप सच्चे हृदय से अपने दिल पर हाथ रखकर बताइए कि जो मैं बता रहा हूँ वो बातें आपके साथ सही हो रही है या नहीं। यदि हो रही हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अवश्य बताइएगा, हमें आपके जवाब का इंतजार रहेगा। तो दोस्तों, अब आप हम आपसे बता दें कि आपको अपने मन में संकल्प करना है कि अब आपको ऐसे लोगों से दूरी बनानी है, इन लोगों को सबक सिखाना है और इन लोगों को वह कर कर दिखाना है जो उन्होंने सपने में भी नहीं सोचा था। मैं दोस्त उस नज़रिए की बात कर रहा हूँ। आपको अब राजा वाली प्रवृत्ति पर जाना होगा। अब आपका अच्छा समय आ चुका है। अब आपके ग्रहों की चाल बहुत ही सुंदर हो चुकी है और आपके अनुकूल हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, लेकिन इसके लिए आपको सावधान रहने की आवश्यकता है, वरना हर बार की तरह आप फिर से वही गलती करेंगे तो हर आप हार जाएंगे और आप सफलता को हासिल करने से फिर पीछे छूट जाएंगे, या कोई छोटी मोटी सफलता हासिल करने के बाद आपको फिर से असफलता की और कदम बढ़ा देंगे। इसलिए यह दोस्तों आपका बहुत ही दिल बड़ा है, हम जानते हैं यह तो जवाब कामयाब जवाब कामयाब होना शुरू होंगे, आपके जीवन में खुशहाली आएंगी, आप फिर से नए नए लोग आपसे जुड़ेंगे, फिर से नए नए लोग आपसे जुड़ने का प्रयास करेंगे। जिन्होंने भी आपको धोखा दिया है, जिन्होंने भी आपकी कद्र नहीं की है, आपका सम्मान नहीं किया, आपकी इज्जत नहीं किया, ऐसे लोग भी आपसे फिर से जुड़ने का प्रयास करेंगे, आपसे माफ़ी मांग लेंगे, आपसे प्रेम पूर्ण बर्ताव कर लेंगे, लेकिन वह सब नकली होगा। आपको याद रखना होगा, आपको उन्हें किसी भी हालत में माफ़ नहीं करना है, वरना आप भी फिर से मुसीबत में पड़ जाएंगे। तो दोस्तों अब आपको बता दें कि अब आपका मान सम्मान कब वापस आएगा और अब आपकी सफलता फिर से कैसे प्राप्त होगी। तो आपको बता दें कि इस कलयुग में शनिदेव न्याय के देवता रहते हैं, कर्म के देवता कहे जाते हैं और शनिदेव की आपके ऊपर पूरी दृष्टि है, पूरी कृपा है, क्योंकि अब आप जानते हैं कि ग्रहों की चाल के मुताबिक शनिदेव अभिव्यक्ति अवस्था में हैं और इस वजह से आपके ऊपर शनि की कृपा बनी हुई है। शनि आपके ऊपर बहुत ही कृपा दृष्टि बनाए हुए हैं। इस समय आपको बड़े ही संभल कर चलना है। जी हाँ दोस्तों, शनिदेव जी पर जो है शनिदेव जी की कृपा आप लोगों पर है, जिससे कि आपके जीवन में खुशियां बरसेंगी, धन लाभ होगा। लेकिन आपको कोई भी गलती करने की गुंजाइश अपने जीवन में नहीं रखनी है। याद रखिएगा दोस्तों, भगवान शनिदेव न्याय के देवता हैं। यदि आपने एक भी गलती भूल से कर दी तो शनिदेव, भगवान शनिदेव आपको उसकी भी सजा अवश्य देंगे, आपको माफ़ी नहीं मिलेगी। तो आपको बहुत ही फोकस के साथ, बहुत ही आप लोगों को जो है इस समय गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है। अब हम आपको बता रहे हैं कि आप लोगों की अच्छी समय की शुरुआत होने जा रही है। कलयुग की तीव्रता स्वयं भगवान शनिदेव महाराज ने अपने हाथ में पकड़ ली है और शनिदेव अब आपके साथ आपकी जो है खुशियां अब आपके इंतजार कर रही हैं। जी हाँ दोस्तों, जिन लोगों ने आपके साथ बुराई की है उनका एक एक करके भगवान शनिदेव स्वयं दंड देंगे भी और अपने कर्मों का फल भी आपको उन्हें खुद ही उन्हें भुगतना होगा। तो दोस्तों याद रखिएगा, समय बदल रहा है, लोग भी बदलेंगे और जीवन में परेशानियां चल रही हैं वो भी दूर होंगी और आपके जीवन में बहुत बड़ा परिवर्तन होने वाला है। और अब आपको अगली वीडियो में हम बताएंगे कि कैसे आप अपने जीवन की परेशानियों को दूर करेंगे, कैसे अपने जीवन में सफलता को हासिल करेंगे। यह वीडियो बहुत ही लंबी हो चुकी है, तो इस वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करेंगे। आपका दिन बेहतर बने, आप हमारे साथ जुड़ जाइए। आपके जीवन की परेशानी को जड़ से खत्म करने की गारंटी हमारी है, इसलिए आप हमारे साथ जुड़े हैं, यहाँ तक वीडियो को देख रहे हैं, तो इसके बाद वाली जो वीडियो आएगी या मैं आई बटन में या डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उस वीडियो को भी ज़रूर देखिएगा। उस वीडियो को आप देखेंगे तो आपके जीवन की परेशानी भी जड़ से समाप्त हो जाएगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आज की ये जानकारी आपके लिए अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में भगवान शनिदेव, जय शनिदेव महाराज की जरूर कमेंट कर दीजिएगा। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां बिंदुवा।